मेरे प्यारे बच्चे, मैं तुम्हारी मा शक्ती, आज तुम्हें बताने आई हूँ कि तुम्हें अब क्या करना है, तुम्हें अपनी जीवन यात्रा में अपने अनुसार, अपनी समझ के अनुसार बहुत सारे काम किये हैं, बहुत सारे अभ्यास किये हैं, बहुत फूजा पाट की हैं, भात एक जगत के भी बहुत से काम किये हैं लेकिन आज मैं तुम्हें जो बताने हूँ, वो तुम्हारी आत्मा की यात्रा के लिए बहुत जरूरी है इसलिए मेरे बच्चे, मुझे आना पड़े तुम्हारा मागदर्शन करने के लिए तो मेरे बच्चे सबसे पहले तुम्हें ये मानना है कि तुम एक शरीर नहीं हो तुम आत्मा हो मेरे बच्चे मैं समस्ती हूँ कि इस माया जगत में तुम्हारे लिए ये मानना मुश्किल है लेकिन बच्चे मुश्किल है नामुम्किन नहीं है तुम्हें आत्मा के concept में आना है तुम्हें खुद को आत्मा मानना है कि मैं आत्मा हूँ और आत्मा में परमात्मा विराज मान है तो तुम परमात्मा ही हो ये तुम्हें मानना होगा साथ में मेरे बच्चे तुम्हारी ओर्जा अभी संतुलित हो रही है और पूड तहा संतुलन बनाने के लिए तुम्हें एक बात विशेश तहा माननी है विशेश तहा इस बात का पालन करना है कि तुम्हें खुद को आत्मा मानने के साथ साथ तुम्हें ये मानना है कि तुम्हारे बाए तरफ तुम हो और तुम्हारे दाए तरफ वो है जिसको तुम हमेशा से पाने की चाहत करते आए हो अर्था तुम्हें स्वयम को अर्धनारिश्वर स्वरूप में देखना है कि तुम आत्मा हो तुम उर्जा हो और उसमें भी तुम्हारा स्वरूप अर्धनारिश्वर का स्वरूप है जब तुम खुद को अर्धनारिश्वर के और जब तुम्हारे अंदर की उर्जा संतुलित हो जाएगी और जब तुम्हारे अंदर की उर्जा संतुलित होगी तो तुम्हारे दिलों दिमाग में हर समय जिस व्यक्ति का विचार आता रहता है उधर उसकी उर्जा संतुलित होना शुरू हो जाएगी तो मेरे बच्चे तुम अभी तक ये समझ नहीं पाये थे कि किस तरह से तुम्हें अपनी उर्जाओं का संतुलन बनाना है, तुम्हें अपने भीतर की दोनों उर्जाओं का शिव और शक्ती उर्जा का संतुलन कैसे बनाना है, ये मेरे बच्चे तुम समझ नहीं पाये थे और कोशेशे बहु जाते हो तो मेरे बच्चे तुम सिर्फ खुद को अर्दनारिश्वा स्वरूप में देखना शुरू कर दो तो अर्दनारिश्वा स्वरूप में एक तरफ शक्ति और एक तरफ शिव और दोनों बिल्कुल संतुलित रहते हैं जब तुम खुद को इस तरीके से देखना शुर भी अर्धनारिश्वर का स्वरूप देखो फिर तुम देखो कि तुम्हारी जिंदिगी में कितने बड़े बड़े परवर्तन आना शुरूप हो जाएंगे और जब तुम ऐसा करना शुरूप करोगे तो नाकारात्मग उर जाएं तुम पे और ज्यादा आक्रमट शुरूप कर देंगे मेरे बच्चे इस पात का भी ध्यान रखना लेकिन नाकारात्मग उर जाएंगे और तुम्हें पता है कि विजए तो हमेशा मेरी ही होनी है हमेशा मेरे बच्चों की विजए होनी है तो मेरे बच्चे तुम पे जो आक्रमण होंगे वो इसलिए होंगे ताकि तुम खुद को अर्दनारिश्वर स्वरूप में ना देख सको खुद को अर्दनारिश्वर ना मान सको जब तुम अपना स्वरूप देखोगे अर्दनारिश्वर स्वरूप में तो तुम्हें मैसूस होगा कि जो व्यक्ति तुम्हारे दिलों दिमाज में चलता रहता है वो तो तुम्हारी ही उर्जा का आदव भागर जो तुम्हारे ही शरीर में हैं तुम उसको अपने भीतर देख पाऊगे मेरे बच्चे तुम्हारे अंदर तुम्हारे शरीर के अंदर एक आत्मा है आत्मा में ही परमात्मा है परमात्मा में ही आत्मा है इसका मतलब संपूर संसार आत्मा में है जब संपूर संसार आत्मा में है तो तुम्हारा अर्धांग तुम्हारा ट्विन फ्लेम तुम्हारी आत्मा में कैसे नहीं हुआ, तुम्हारे अंदर ही तो हुआ, बस तुम उसको देख नहीं पा रहे हो मेरे बच्चे, तुम उसको देखना शुरू करो, उसको बाहर से नहीं देखना है, तुम खुद को आत्मा मानो और खुद को अर्दनारिश्वर स्वरूप में मानो, आधा शरीर तुम्हारा और आधा तुम्हारे ट्वीन ब्लेम का है बस इतना मानना शुरू कर दो खुद को इस तरीके से देखना शुरू कर दो सोचो जरा कि शिव शक्ति यूनाइट होके कितने शक्ति साली है शक्ति ने तपस्या की शिव को पाया और शिव शक्ति का जब मिलन हुआ तो कितने शक्ति साली हो गए वो ऐसे शक्ति साली तुम हो तुम अभी भी हो बस नजरिया बदलना है मेरे बच्चे अपनी द्रश्टी बदलनी है इस द्रश्टी को बदल लेने से तुम्हारे भीतर जो विचारों का द्वंद चलता रहता है वो द्वंद खतम हो जाएगा संतुलित हो जाएगी तुम्हारे उर्जा और जैसे ही तुम्हारे उर्जा संत पतुलित हो जाएंगी तुम्हारा पुनर मिलं तो निश्चत है । तुम तो मिलन में ही हो। भला राधा कानह से यह कानहा राधा से अलग ही कब थे Rép। राम जी से राम जी सीता से अलग कबत थे। ऐसे ही तुम दोनों हो, अपने नामों को, अपने और अपने पिछले जन्मों के साथी के नामों को एक साथ महसूस किया करो, अपने आधे भाग में अपने साथी का नाम महसूस किया करो, तुम एक ही हो, तुम्हारे भीतर ही तुम्हारा वो साथी है, तुम्हारे भीतर ही वो तुम् तुम उसे अपने भीतर खुद को आत्मा मानके और खुद को अर्धनारी ट्ốngरोप में देखोगे तब तुम्हारा वो साथी भी खुदको इसी रूप मेंुदे देखेंगा वो तो बस वो तो बस वो कर रहा है जो तुम कर रहे हो तुम्हें लगता है कि वो उसने ऐसा कर दिया वैसा कर दिया वो कैसा भी नहीं कर रहा है वो वो कर रहा है जो तुम कर रहे हो मेरे बच्चे अपने विचारों को समालो, अपने द्रस्टी को समालो, तुम ही अर्धरारिश्वर हो, तुम ही शिवशक्ती हो, शिवभी तुमारे भीतर, शक्ती भी तुमारे भीतर है, खुद को शिवशक्ती मानना शुरू करो, बस यही विचार उस तक पहुंच जाएगा और वो भी इसी स्वरूप में आ जाएगा तुम्हें खुद को अपने अर्दनारिश्वर स्वरूप में लाना है जैसे ही तुम अर्दनारिश्वर स्वरूप में आओगे वो तुम्हारा साथ ही भी इसी स्वरूप में आ जाएगा इसलिए मेरे बच्चे आज से ये प्रड करो कि हमेशा खुद को अर्दनारिश्वर ही मानोगे तुम पहले तो आत्मा हो और आत्मा में भी अर्दनारिश्वर हो और अर्दनारिश्वर यानि समस्त स्रस्टी का स्रजन करता समस्त्रस्टी में ये अर्धनारिश्वर की ऊर्जा समाई हुई है ऐसा ही खुद को मानना है जब तुम ऐसा मानोगे तो मैंने बता दिया कि तुम्हारे साथी की ऊर्जा ऐसी हो जाएगी और तुम दोनों की आप के विचारों की जो ऊर्जा है जो सात्विग विचारों की उर्जा है वो ओर बढ़ती चली जाएगी तुम्हें ध्यान में और अनवव होना शुरू हो जाएगे ब youngest की और गहराई में तुम उतरते चले जाओगे जैसे जैसे तुम म youngest की गहराई में उतरोगे वैसे वैसे तुम्हारा साथी भी गहराई में उतरता चला जाएगा फिर तुम्हें ये एसास ही नहीं होगा कि वो कोई दूसरा है और उसको एसास नहीं होगा कि तुम कोई दूसरे हो और जैसे ही ये उर्जा आएगी तुम दोनों के बीश में तुम इस दुनिया में भी इस संसार में भी एक साथ होगे मेरे बच्चे पहले अपने भीतर खुद को अर्दनारिश्वर तो मानो तुम बस अपने को अर्दनारिश्वर नहीं मांगन रहे हूँ पस इतनी सी गलती कर रहे मेरे बच्चे ये गलती सुधार लो, खुद को अर्दनारिश्वर मानना शुरूर कर दोग, तुम्हारा इसी संसार में बहुत शीकरी तुम्हारा साथ ही तुम्हारे साथ होगा, बस मेरे बच्चे, खुद को अर्दनारिश्वर माननो, आज से अभी से प्रड़ लो, कि तुम ही अर्दनार मेरे बच्चे सदा प्रसन्न रहा करो मैं हर पल तुमारे साथ हूं मेरे बच्चे सदा प्रसन्न रहो